जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अगर चमचों की प्रवृत्ति बतानी हो या चमचों को डिफाइन करना हो तो उसको कई सारे तरीकों से डिफाइन किया जा सकता है, लेकिन सबसे आसान तरीका होता है ये कि साहब की जी हजूरी में लग जाना, या फिर साहब को कुछ ऐसे तथ्य ला कर देना जिससे कि साहब अपना छाती चौड़ा करके ये बोल पाएँ कि देखो भैया, सामने वाले व्यक्ति को तो बोलना भी नहीं आता, भले ही खुद को बोलना क्यों ना आता हो। और ये भी ना देखें कि जो चमचे हम वो तथ्य ला के दिखा रहे हैं क्या वो तथ्य वाकई में सही भी हैं या नहीं। ऐसा ही कुछ हुआ है अभी देश के वरिष्ठ नेता, कांग्रेस के मतलब जो पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं rahul gandhi जी के साथ, जिनकी नेतागिरी के चर्चे इतने ज़्यादा हैं कि हर कोई ये बोलता है कि ये बंदा एक दिन Guinness book of world record में अपनी जगह बना ही लेगा। हालांकि जिस कारण से वो जगह बनाएगा वो कारण काफ़ी निराशाजनक है, पर फिर भी जगह बनाना तो जगह बनाना होती है, क्योंकि बदनामी में भी नाम होता है। तो कुछ ऐसा ही हुआ है कि एक क्लिप वायरल काफ़ी ज़्यादा हो रही है जिसमें कि ऐसा लग रहा है, प्रतीत हो रहा है कि narendra modi टेलीप्रॉम्प्टर के बिना पढ़ नहीं पा रहे थे। और इसी चीज़ को लेकर पूरे के पूरे लिबरल मीडिया और साथ ही साथ कांग्रेसी जो कि चाहते ही हैं कि narendra modi को नीचा दिखा सकें, क्योंकि और कोई मुद्दा तो मिलता नहीं, तो इसी तरह की टुचपुंजी चीज़ों को लेकर नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। उन्होंने उनको घेरने की कोशिश करी, लेकिन जैसे ही सच सामने आया तो ऐसा लगता है कि जैसे उल्टे कदम भागते हुए दिखाई दिए। प्रधानमंत्री narendra modi ने सोमवार को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दावोस एजेंडा समिट में हिस्सा लिया। इस समिट में pm modi द्वारा दिए गए संबोधन की एक क्लिप को शेयर करते हुए कांग्रेस ने उन पर तंज कसा है। इसके साथ साथ rahul gandhi ने भी pm modi पर निशाना साधा है। कांग्रेसी इकोसिस्टम के सिपाही विनोद कापड़ी और रोहिणी सिंह जैसे लोगों ने भी खुशी जाहिर करी है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में अब पहले की तरह विश्व के नेता आमने सामने नहीं मिलते, सब वीडियो कॉल पर होता है। कोरोना काल में pm modi भी दावोस एजेंडा समिट में वर्चुअली शामिल हुए। इसी इवेंट की जो क्लिप शेयर की जा रही है उसमें वो अपने संबोधन के दौरान बोलते बोलते रुक जाते हैं। इस पर कांग्रेस पार्टी और rahul gandhi ने निशाना साधा है। आरोप लगाया जा रहा है कि टेलीप्रॉम्प्टर रुक जाने की वजह से pm modi आगे बोल नहीं पाए। कांग्रेस झूठ फैला रही है, उसका आधार एक आधा अधूरा सा वीडियो है। पूरी वीडियो देखेंगे तो समझ में आ जाएगा कि आखिर वास्तव में हुआ क्या है। पूरी वीडियो से पता चलता है कि खाली टेलीप्रॉम्प्टर में नहीं आई थी, बल्कि मैनेजिंग टीम ने पीएम से रुककर ये पूछने को कहा था कि सबको उनकी आवाज़ आ भी रही है या नहीं आ रही है, पर यह चीज़ शायद इन लोगों ने ध्यान नहीं दी। बता दें कि कार्यक्रम के दौरान तकनीकी गड़बड़ी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से हुई थी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के यूट्यूब चैनल पर pm modi का भाषण बीच से शुरू होता है, तभी कोऑर्डिनेटर ने pm modi के भाषण को बीच में टोका। इसके बाद क्लॉस कैप ने ऑफिशियल सेशन को फिर से शुरू करने की बात कही। उन्होंने सेशन को फिर से शुरू किया। इसके बाद पीएम ने इंग्लिश इंटरप्रिटेशन के साथ भाषण की शुरुआत करी। सच्चाई ये है कि यह खराबी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से था, ना कि टेलीप्रॉम्प्टर की खराबी के कारण था। pm modi world economic forum में देश को संबोधित कर रहे थे, ना कि बीजेपी को। मगर कांग्रेस के अंदर modi के प्रति इतनी ज़्यादा नफरत भरी हुई है कि ये देश से ही नफरत करने लगे हैं और पीएम को लेकर झूठ फैलाने में लगे रहते हैं। कांग्रेस के IT cell को ये याद रखना चाहिए कि अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम के दौरान तकनीकी समस्या एक उत्कृष्ट वक्ता के रूप में प्रधानमंत्री की प्रतिष्ठा को कम करने वाली बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन उनको ये चीज़ समझ में नहीं आती।
2019 के चुनाव में pm modi को भ्रष्ट दिखाने के लिए इनके चौकीदार चोर वाले अभियान पर भी देश ने दिखा दिया था कि पीएम की बोलने की जो कला है उसको लेकर उनका मुकाबला करना बेहद मुश्किल होगा। जनता ने दिखा दिया था कि वे modi को पसंद करें या ना करें, लेकिन देश के प्रति सम्मान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह की बातें यदि आप करेंगे तो ऑब्वियस बात है वो कहीं से भी आपको सही नहीं ठहराएगा। कांग्रेस ने इसको लेकर ट्वीट करते हुए लिखा कि टेलीप्रॉम्प्टर गाय अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना। इसके बाद rahul gandhi ने लिखा कि इतना झूठ टेलीप्रॉम्प्टर भी नहीं झेल पाया। रोहिणी सिंह ने लिखा, Seems some poor technicians in the PMO will lose their job today. Just hope they aren't charged with sedition, UAPA and whatnot. Noida media must be on standby to take out some Khalistani link to the embarrassment today. मतलब देखिए ना किस कितनी गहरी कुंठा इनके अंदर भरी हुई है। विनोद कापरी लिखते हैं, भारत की 140 करोड़ जनता को आज पता चल गया कि प्रधानमंत्री narendra modi 8 साल से प्रेस कॉन्फ्रेंस आखिर क्यों नहीं कर रहे हैं। इस हिसाब से तो सारे न्यूज़ चैनल वालों को ये बता देना चाहिए कि भैया हम क्यों न्यूज़ इतनी आसानी से बता देते हैं। इसके ऊपर शलभ बेनी त्रिपाठी लिखते हैं कि don't those getting excited at the tech glitch not realise that the problem was at World Economic Forum's end. They were not able to patch PM, so requested him to start again, which is evident in the way Klaus Schwab said that he will again give a short introduction and then open up the session. इसके ऊपर लाला करके एक ट्विटर हैंडल है, वो लिखते हैं कि चेकमेट फेकर्स। इसके ऊपर उन्होंने rahul gandhi, रोहिणी सिंह, विनोद कापरी को ट्वीट करते हुए लिखा है कि again fail to deny his image, you just can't even harm a hair of his head, Pappu is one and only, try hard next time. इसके बाद पॉलिटिकल कीड़ा करके ट्विटर हैंडल है, उन्होंने भी एक वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा है कि pm modi was speaking at World Economic Forum representing India not BJP, but there are some Indians so full of pm modi hate that they have started hating India, clipping the video to show as if Indian PM got insulted on world media. मतलब ये बताता है कि इंसान की कुंठा आखिर में कितनी गहरी हो चुकी है और किस हद तक वो गिरना शुरू हो चुका है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना मुझे comment करके जरूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।